मुक्तार अंसारी के बाद अब अब्बास अंसारी का नमबर जेल में बंद अब्बास को कैसा डर? उत्र प्रदेश का माफिय डौन मुक्तार अंसारी अब इस दुनिया में नहीं है बांदा जेल में बंद मुक्तार अंसारी की अचानक तबेद बिगडी थी और फिर उसे अस्पता ले जाया गया था जहां हाट अटेक से उसकी जान चली गई थी वही अब जेल में बंद मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी को भी एक डर सताने लगा है वो भी जान जाने का डर दरसल मुक्तार अंसारी के परिवार का रूप है कि मुक्तार अंसारी को जेल के अंदर जहर दिया गया था उसी वज़ा से मुक्तार की जान गई थी वही अब अबास अंसारी को डर सता रहा है कि जेल के अंदर उसे भी जहर दिया जा सकता है मुक्तार अंसारी के बड़े बेटे अबास अंसारी ने कहा कि मेरे पिता की जान लेने में शामिल लोग अब जेल प्रिशासन से मिलकर मेरी भी जान ले सकते हैं अबास अंसारी ने खाने में जहर मिलाने की आशंगा जाहिर की है बता दे बांदा जेल में बंद रहे मुक्तार अंसारी ने मौत से कुछ दिन पहले खाने में जहर दिये जाने का आरोप लगाया था इसी को लेकर अबास अंसारी के वकील लियाकत अली ने जानकारी दी वकील ने बताया जेल में उनकी सुरक्षा एक बड़ी चुनौती है प्रभ्म होने के बाद उन्हें जिला जेल से काजगंद जेल भेज दिया गया। जेल में तबीद बिगणने के बाद उन्हें अस्पता लाया गया था जहां उन्हें जान जली गई थी। पर भी सवाल उठ रहे हैं, हाला कि इस मामले में कोट ने तुरंद संग्यान लेकर जेल प्रिशासन को आदेश भी जारी कर दिया है। ये वन इंडिया हंदी के साथ।